Hello parents, welcome to my channel mom com Jyoti Singh. चलिए आज बात करते हैं कि दुबले पतले बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए उन्हें रोज़ाना क्या खिलाएँ। कई पेरेंट्स अपने बच्चे के कम वज़न के चलते परेशान रहते हैं। कई बार बच्चे की अच्छी डाइट होने के बाद भी बच्चों का वज़न आसानी से नहीं बढ़ता, बच्चे दुबले पतले नज़र आते हैं। ऐसे में बच्चे के डाइट में कुछ ऐसी चीज़ों को शामिल करना चाहिए जिसे खाकर उनका वज़न आसानी से बढ़ने लगे, जैसे कि मलाई दूध। छोटे बच्चे के अंदर पोषण की कमी ना हो इसलिए मलाई वाला दूध पिलाना चाहिए। अगर दूध पीने से मना करें तो शेक, स्मूदी या चॉकलेट पाउडर मिक्स कर देना चाहिए। नेक्स्ट आप उपाय कर सकती हैं केला। केला बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा है। आप बच्चे को बनाना शेक बनाकर दे सकते हैं। ये वज़न बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है। रोज़ाना आप केले का सेवन करें तो वज़न ज़रूर बढ़ेगा। केले में भरपूर मात्रा में कैलोरी होती है, जो शरीर को सिर्फ एनर्जी ही नहीं बल्कि साथ ही वज़न बढ़ाने में भी मदद करता है। अब नेक्स्ट है अंडा। अंडे में फैट और कैलोरी होती है। इसका रोज़ाना सेवन करें तो वज़न बढ़ता है, मगर ध्यान रहे कि कच्चा अंडा भूलकर भी ना खाएँ। इससे स्वास्थ्य संबंधी गंभीर समस्याएँ भी हो सकती हैं। अब नेक्स्ट है आलू। आलू आपने नियमित डाइट में भी शामिल करें। आलू में कार्बोहाइड्रेट, कॉम्प्लेक्स शुगर होता है जो वज़न बढ़ाने में मदद करता है। इसके लिए आलू किसी भी तरह से आप खा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि ज़्यादा तला भुना ना हो। अब नेक्स्ट आहार है गेहूं का दलिया। अगर आप अपने बच्चे को रोज़ाना गेहूं से बनी चीज़ें खाने के लिए देंगे तो इससे उन्हें बहुत ताकत मिलेगी। पुराने टाइम में हेल्दी रहने के लिए गेहूं को खाना अच्छा माना जाता है। अगर आपका बच्चा चबाने की कैपेसिटी है उसको, तो उसे गेहूं की रोटी खिला सकते हैं। छोटे बच्चे को गेहूं की दलिया में ग्रीन वेजिटेबल मिलाकर खाने के लिए दी जा सकती है, इससे उसका वज़न बढ़ेगा। ये थे कुछ टिप्स जिन्हें आप खिलाकर आप अपने बच्चे को हेल्दी और स्ट्रॉन्ग कर सकती हैं। I hope कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप का वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, और आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलती हूँ नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।